मैं रुपेश कुमार मिस्तर आप लोग अस्वागत करते हूं आपके अपने इस चैनल पर तो कमेंट जब देखा कि मैथमेटिक्स ओनर्स पेपर 6 का जो है क्वेशन का कमेंट आ रहा है कि उसका क्वेशन अपलब्द करवाया जाए अपने लोग का कुछात रहें उसी एक्सपर्ट से ना सेट करवाया जाएगा मैं खुद कर दूंगा यह बात थोड़ा लेजिटिमेट नहीं लगता है इसलिए मैं तो सिर्फ फिजिक्स का हूं तो फिजिक्स का आप लोग को बता सकता हूं या उसका शॉल्यूशन भी प्रॉपर रूप से संधीब जी हैं उनसे मैं मदद लेता हूं जो कि आपको बोलता भी चीज बताता हूं यह आपको यह बता देना जरूरी रहता है कि मैंने माली जे जो हैश के लिए ईक्सपर्ट से माली जे सलाह लेकर जो है question set करवाए, खुद से करना possible नहीं है, तो आज की कौन कौन सा question important है, परिक्षा की दिस्टिकों से, जो इस पार आने वाले 2020 के परिक्षा में पूछे जा सकते हैं, थर्ड पार्ट का paper 5 का देखा दिया है वने question, आप देख लिजिए paper 6 का, जो question काफी महतवपूर्न है, इ चैनल को support दें और उसके साथ चैनल को subscribe कर, वीडियो को share करिए, like करिए, और साथ में notification के लिए bell icon को जरूर प्रेस करके रहे हैं, ताकि मैं जैसे कोई upload करूँ वीडियो, मैं तो जैसे पहले बता देता था कि वीडियो upload करूँ, तो उसका notification आपको तुरंत प्राप्त हो अब mathematics owners part 2 का भी एक प्रस्न सेट करवागे देंगे और part 1 का भी इनको मैंने यहां पर लड्डू दे दिया, अप लड्डू खाई अराम से, और enjoy कीजिए, अज देखते हैं, इनका बाल वाल सभी एकदम जो बना दिया, अच्छे से, थोड़ा पांच को उंगली बना दिया, संदीब बावु जो है, मतलब जो बात है, महनत करते हैं, बहुत ही, मतलब honest student है, काफी laborious student है, इसलिए मैं इनका तहे दिल से सुकरिया आदा करता हूँ कि एकम से कम, हम लोग के लिए या आप लोग के लिए काफी मदद करते हैं, यह तो मेरे को प्रस्न उपलब्द करवात है, 2021 में आने वाले एक्जामे, क्योंकि एक्जामे नेसर लगभाग अब नजदीक है, और बहुत जल्द परिक्षा के ठीठी गोसित होने वाली है, इसलिए आप लोग इस सारे question को त्यार कर लें, और अलग से आप लोग जो कर रहे हैं, वो ठीक है, लेकिन इसको जरूर आ ग्रूप, इफ जी स्लेस या जी बाइज जो होगा, आप लोग समच दिए का, इज साइक्लिक, प्रूब दाट जी इज अबेलियन, ए बेलियन, ठीक, पहला, बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट कोश्च्छन, इसमें पहला का ए ये बी, इफ पी इज ए प्राइम नमबर, and G is a non-ebellion group of order p का power 3, p cube, so that दिखाइए, दिखाइए, the center of a group, capital G, has exactly p elements, ये बी, second question देखिए, एस्टेट एंड प्रूब कावचीज थियोरम फॉर ए फाइनाइट अबेलियन ग्रूप यह तो समझे बहुत ज़्याद है इसको नहीं छोड़ियेगा उसको याद या सुरी इसको त्यार करी लीजिएगा स्टार लगा दिया बाकी वैसे आपको सारा करना है लेकि ठोरन टैपको क्वेश्चन को तो किसी भी हालत में उसको बार बार प्रैक्टिस करके अच्छे सापने दिमाग में उसको स्कैन कर लेना है ताम नहीं जाएगा पर इक्षाब आसानी साप लिग सकेंगे उसको इसमें भी है इफ एच इज एपी साइलो सब ग्रूप ओफ जी और एक्स यह बिलोंग स्टु है यह जो यह साइन अब देख लीजे मुझे नहीं पता देन एक्स पावर इंवर्स एच एक्स इज आल्सो आपी साइलो सब ग्रूप ओफ जी इसमें तरीसरा कोश्चन है डिपाइन इसमें यह मेरा हो गया इसमें ऐर आर पिर अ कम्यूतेटीव रिंग जैसे कुम्टेट diff और फरह होंगे आ अप लोग देखे होंगे वैक्टर में अधितीर मिए है और बहुत सारे चीज़ में इसका काम पढ़ता है वित यूनिटी एलिमेंट वन एंड लेट ए नोट बिलॉंग स्टु आर देन प्रूब देट ए नोट आर बराबर ए नोट आर बैर बिलॉंग स्टु आर इज एन आईडियल इन आ यह हो गया अब आगे चलिए देखते है चलिए संदीब जी अपना लटू खाते रहेंगे इनका भी थुरा प्रसंसा कर दिये क्योंकि इनका कॉलेबरेशन रहता है इसलिए प्रसंसा करना जरूरी रहता है जो क्लेबरेशन धेरें उनका प्रसंसा आगविना कम नहीं चलता है जी चौता है डिफाइन दा फुल फुल स्टॉप प्रूब अगर्ण ओव ओमोर्फिस्म और मॉड्यू इजा सब मॉड्यू चौता पांचमा क्वेशन है डिफाइन दोमेंस और पूब अभरी उप्रीडियू इदेन रिंग इज अ प्रिंसिपल आइडियू रिंग पांचमा काफ इंपोर्ट इप्रे वन इज कंटेंड इन द अधर इसका भी देख लिजे नीचे मने लिख दिया यहां पर लिट यू एंड ड्याबलू बी सब स्पेस ओफ और भेक्टर स्पेस भी एफ ब्रैकेट में देन सो बैट भी बराबर यू गलोब का साइन पताने डबलू फिर यह जस्ट यह निसान यह साइन क्या बोलते हैं इसको पताने भी बराबर यू पलस डबलू यू इंटर सेक्शन डबलू बराबर ब्रैकेट में जीरो मेडिन ब्रैकेट अब पाचमा है स्टेट एंड प्रूब बेसल्स इनिक्वालीटी इन ए फाइनाइट डाइमेंशनल लीनियर इक इस पाचमा यह भी वह काफी इमेट्टनिक्शन यह है एक पुसिंट एंड प्रूव एग्जिस्टेंस ठ्योरम ये कोशन हो गया है एक थ्योरम, existence theorem for base, existence का मतलब अस्तित्तो, existence का मतलब अस्तित्तो, for basis of a finite dimensional vector, ये हो गया मेरा, ये 3-4 question इधर हो गया, 1, 2, 3, 4, 5 question लगभा अच्छे question इधर हो गया, और आप आगे चलिए और क्या questions है, continue करते हैं, क्योंकि लगभागा में को 15 से 20 questions तो जरूर तयार करके जाना है, mathematics म आप देखिये, मैं ये बता देता हूँ, कि अगर मैं दे दिया, आपको 2 plus 3 बराबर 5 पढ़के जाना है, तो आपको ये नहीं समझेगा, ये आपको 2 plus 3 ही पूछेगा, as for example, मैं आपको समझा रहा हूँ, आपको exam में हो सकता है, 4 plus 3 भी पूछ दे, ये कोई matter नहीं करता, परपर के समझा दे, थाकि कोई confusion आप लोग के बीच ना बना रहे, और आप लोग जो है continue इस सब चीज को समझ सके, ठीक है, ना चलिए देखते है, तो चलिए इसमें देखते है, सात्मा नमर क्या है, पहला है, define a polynomial ring Rx over a ring R, prove that if R is a commutative ring with unity element, then so is Rx, further, prove that R is an integral domain, then so is Rx, सात् है, if F is a field and V, बरावर, F का पावर N, consisting of all N types of elements of F, then so that V is a vector space over F, under coordinate wise linear operations, 8 हो गया, 9th, find the Eisen values and Eisen vectors of a matrix A, बरावर, big bracket 3, 4, 4 minus 3, and prove that the Eisen vectors of A are linearly independent, no more question, दसमा है, if x and middle bracket comma y and middle bracket are sequence in an inner product, space E and x comma y belongs to E, such that limit n tends to infinity, x and beraber x and limit n tends to infinity, y and beraber y, then prove that limit x tends to infinity, big bracket x and comma y and बरावर x comma y, यह हो गया मेरा 10 question, तो चलिए अब हम लोग 11th question देखते हैं, क्या है 11th number question, 11th है, if o comma g बरावर row square, where row is a prime number, then prove that g is abelian, 12th question, define a Euclidean with an illustrative example, prove that in a Euclidean ring r comma d, देखिए, आपे u is a unit in r, if du बरावर 1, if x and y are associates, then dx बरावर dy, ठीक, 12th question, 13th, मातर 15th question, उनके द्वारा set किया गया है, 15th question आप लोग प्रिपेर कर लिजेगा, exam के लिए better रहेगा, prove that the mapping t ratio r square, उसके बाद ये arrow sign r cube defined by t x comma y, बरावर x plus y, x minus y comma y, is a linear transformation, 14th, find the as in values of the matrix 2112, 15th, e1 comma e2 dot dot en is a finite ortho normal set in an inner product space, h and x, any vector in h, then prove that x बरावर i बरावर 1 से लेकी n तक x comma ei, ei is a orthogonal to ej, for each j बरावर 1 comma 2 comma n, where x comma ej stands for the inner product of x and ei in h, बस ये 15 questions आप लोग prepare कर लिजिए, असानी से आप लोगो 6 questions ही न, solve करना रहता है जी, तो 15 questions कर लेंगे, तो मेरे ही साथ sufficient है, 5 questions तो जरूर है, इसके में 100% रहेगा ही, मुझे जहां तर लगता है, उन्हों का 75% match करेगा, तो मुझे लगता है 5 questions रहेगा, एकाथ तो आप लोग खुद से भी बना सकते हैं, उतना common sense आप लोगे पास में है, उसको solve कर सकते हैं, इसलिए यह सारा question आप लोग निश्चित रूप से complete कर लिजेगा, आपके लिए ही better रहेगा, तो ठीक है, तो यह हो गया आपका paper 6 का 2020 में जो examination होने वाला है, उसका question, तो मिलते हैं आप अगले वीडियो में, देखते हैं उसमें जो हैसो part 2 का मैं discussion करूँगा, आप mathematics से, तो कि बहुत सारे छात्रों का comment आ रहा है, वो लोग निश्चिंत रहे, अब उनहीं का upload होने वाला है, मैंने बोला न, 10 दिनों के भीतर सारा upload कर दिया जाएगा, बस आप